नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम ओरियो बिस्कुट से पुडिंग बनाएँगे। चाहे आप इसको ठंडी आइसक्रीम भी बोल सकते हो, कुछ भी। ये देखिए जी, हमने ओरियो बिस्कुट का चूरा कर लिया है और इसमें सब दो दो चम्मच मतलब सब में डालना है। मैंने पाँच गिलास बनाए हैं ओरियो बिस्कुट से, तीन बिस्कुट के पैकेट लिए हैं। क्या बढ़िया बनेगा इसका, ठंडा ठंडा है ये, स्वाद भी अच्छा है। अब इसको हम दूध गर्म कर लेते हैं। हम मैंने एक कटोरी नाप के दूध लिया है। ये मतलब तीन सौ ग्राम दूध करीब होगा। और थोड़ी सी चम्मच मतलब छोटी एक चम्मच जो चाय में डालते हैं, एक चम्मच दूध वो डालना है, शक्कर। ये है कॉर्नफ्लोर। इस कॉर्नफ्लोर को हम अब पानी में घोल के रख लेते हैं जब तक जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है। ये देखिए, जब तक हम इसको एक घोल के एक साइड रख देते हैं। ये मैं चॉकलेट लाई, ये चॉकलेट है जो वाइट वाली, इसमें मैंने आधे टुकड़े मतलब डाल दिए हैं कुछ टुकड़े करके, इस दूध में मिक्स हो जाएगी और अच्छे से इसको दूध में मिक्स करेंगे हम। हम दूध गर्म कर रहे हैं। जो हमने कॉर्नफ्लोर घोला था वो अब डाल रहे हैं। ये देखिए, ये चॉकलेट दूध हमारा गर्म हो गया है, थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। अब हम ओरियो के बिस्कुट के टुकड़े करके डाल देते हैं इसमें। ये हमने ओरियो बिस्कुट के चार पांच बिस्कुट लिए हैं, पांच बिस्कुट, जिसके हमने टुकड़े करके डाल दिए हैं वैसे ही। अब इसको हम गिलास में जो हमने पहले चूरा किया था वो हमने तले में भर दिया है, ये देखिए दिख रहा है। और अब इसको हम दूध को ऊपर से डालेंगे, सारे कपों में इसमें ऐसे ही डालेंगे ऊपर से। अगर आपके पास चॉकलेट है, डार्क चॉकलेट, तो उसको मैट करके इसके ऊपर से डाल सकते हो आप। अगर चॉकलेट नहीं है तो डेयरी मिल्क की चॉकलेट आती है छोटी वाली, वो भी कर सकते हो। मैंने इसमें चॉकलेट सिरप लिया है, जो चॉकलेट सिरप है मैं इसके ऊपर से डालूँगी गार्निश के लिए। ये देखिए दूध अभी गर्म है, सब में डाल दीजिए। मैंने चॉकलेट सिरप लिया है इसलिए मैं सिरप डाल रही हूँ। आप चाहो तो चॉकलेट ले सकते हो, चॉकलेट को मैश करके या घिस के, छोटी छोटी घिस के उसके ऊपर तक भर सकते हो। और एक एक बिस्कुट रख दिया मैंने। ये देखिए भाई ओरियो वाले तो देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं, खाने में भी इतना ही स्वाद है। ठंडी ठंडी है, गर्मी है तो थोड़ा गर्मियों में तो ये बनता है कि ठंडा ठंडा चीज़ होनी ही चाहिए कुछ। आइसक्रीम की तरह है ये, खा के देखिएगा, मेरी तरफ से बना के भी देखिए एक बार। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप मेरे कहने से एक बार ज़रूर बनाइए और बच्चे भी खुश हो जाएंगे। मेरी वीडियो देखने के लिए thank you.